मेरे प्यारे देश्वासियों, हम में से शायद ही कोई ऐसा हो, जिसने अपने जीवन में आकास से जुड़ी कल्पनाई न की हो, बच्पन में हर किसी को आकास के चान, तारे, उनके कहानिया आकर्सित करती हैं, युवाओं के लिए आकास छुना सपनों को साकार करने का परिया होता है, आज हमारा भारत जो इतने सारे क्षेत्रों में सफलता का आकास छु रहा है, तो आकास या अंतरीक इससे अच्छुता कैसे रह सकता है, बीते कुछ समय में हमारे देश में स्पेस सेक्टर से जुड़े कई बड़े काम हुए हैं, देश की इनी उपलब्दियों में से एक है, इन स्पेस नाम की एजन्सी का निर्मा, एक ऐसी एजन्सी जो स्पेस सेक्टर में भारत के प्राइवेट सेक्टर के लिए नए अवसरों को प्रमोट कर रही हैं, इस सुरुवात ने हमारे देश के युवाओं को विशेस रुप से आकरशित किया है, मुझे बहु से नवजवानों के इस से जुड़े संदेश भी मिले हैं, कुछ दिन पहले जब मैं इन स्पेस के हेड़क्वाटर के लोकारपन के लिए गाया था, तो मैंने कई युवा स्टार्टप्स के आइडियाद और उत्सा को देखा, मैंने उनसे काफी देर तक बातचीत भी की, आ आज से कुछ साल पहरे तक हमारे देश में स्पेस सेक्टर में स्टार्टप के बारे में कुछ सोचता तक नहीं था, आज इनकी संख्या सो से भी ज़्यादा है, ये सभी स्टार्टप्स ऐसे ऐसे आइडिया पर काम कर रहे हैं, जिनके बारे में पहले या तो सोचा ही नहीं जाता था या फिर प्रावेट सेक्टर के लिए असंभव माना जाता था उधान के लिए चेन्नेई और हैदराबाद के दो स्टार्ट अपस है अगनिकूल और स्काइरूट ये स्टार्ट अपस ऐसे लाँच वेहिकल विक्सित कर रही हैं जो अंतरीक में छोटे पेलोर्स लेक पर जाएंगे इससे स्पेस लॉंचिंग की कीमत बहुत कम होने का अनुमान है ऐसे ही हैदराबाद का एक और स्टार्ट अप त्रू स्पेस सेट्रिलाइट डिपलोयर और सेट्रिलाइट के लिए हाइट टेक्नलोरजी सोलर पैलर्स पर काम कर रहा है मैं एक और स्पेस स्ट स्टार्ट अप दिगंतरा के तन्वीर एहमत से भी मिला था जो स्पेस के कच्रे को मैप करने का प्रयास कर रहे हैं मैंने उन्हें एक चैलेंज भी दिया है कि वह ऐसी टेक्नलोजी पर काम करें जिसे स्पेस के कच्रे का समाधान निकाला जा सके दिगंतरा और दूप स्पे हैं इसी तरह बैंगलुरू के एक स्पेस स्टार्ट अप एस्ट्रॉम की फाउंडर नेहा भी एक कमाल के अडिया प्रकाम कर रही है यह स्टार्ट अप ऐसे फ्लेट एंजीना बना रहा है जो नए कवल छोटे होंगे बलकि उनकी कौस भी काफी कम होगी इस टेक्नलोजी की दिमान पूरी दुनिया में हो सकती है साथियों इन स्पेस के एक आरकम में मैं मैसाना की स्कूल स्टूडेंट बेटी तन्वी पटेल से भी मिला था वो एक बहुती छोटी सेटेलाइट पर काम कर रही है जो अगले कुछ महनों में स्पेस में लौंच होने जा रही है तन्वी ने मुझे गुजराती में बड़ी सरलता से अपने काम के बारे में बताया था तन्वी की तरह ही देश के करीब साड़े साथ सो स्कूल स्टूडेंट्स अमरित महुत्सों में ऐसे ही 75 सेटेलाइट पर काम कर रहे हैं और भी खुशी की बात है कि इन में से ज्यादा स्टूडेंट्स देश के छोटे शहरों से हैं साथियों ये वही युवा है जिनके मन में आज से कुछ साल पहले स्पेस सेक्टर की छवी किसी सिक्रेट मिशन जैसे होती थी लेकिन देश ने स्पेस रिफॉर्म्स किये और वही युवा अब अपनी सेटेलाइट लांच कर जब देश का युवा आकास छुने को तयार है तो फिर हमारा देश कैसे पीछे रह सकता है